शामाचिक माध्धोमे सीप्याएम दलेर एक्टीफ पोस्ट घिरे उत्ताल त्रिपुरा राजो राजनीती ओई पोस्टे दाखा नुहाए उत्तोर पुर्भो भारोतेर एक्टीफ बेशरकारी टिवी चानेले शाक्खात कार दिते गिये तिप्रा दलेर सुप्रिमो केशुर देव्बुर्मोन नाकी बोल छेन राजजेर जनो जाती बेकार जुबादेर कुरी हाजार चाकुरी निश्चोयाता दिलेई तारा बिजीपीर संगे आताते जाबेन। मैं अभी क्लियर करना चाहता हूँ कि एक पूरा प्लैनिंग है एक ग्रूप से एक लॉबी से जो हमारे तिप्रा साथ को कन्फ्यूज करने का कोशिश कर रहा है और ये जो प्लैनिंग है वो है कि बुबागरा क्या ग्रेटर तिप्रलैंड का कॉस को डायल्यूट कर देगा फाइनली बीजेबी के संग बिना ग्रेटर तिप्रलैंड का इशू को कॉंस्टिशनली सलूशन नहीं लाकर अलायंस कर लेगा ये सब करके ये लोग एक कॉंस्प्रिसी कर रहे हैं हम लोगों को तिप्रा मौथा को कमजोर करने के लिए और इसकी पीछे बहुत लोग मिले ह हुए है बहुत लोग मैंने देखा कि CPM के सब्रूम के कुछ पेज में दिखा गया कि देखो CPM आप लोगो आप लोग के पास 25 साल था अगर आपको तीप्रासा के लिए कुछ करना था आप लोग करते कभी नहीं कि आपने और आज आप उन उस आदनी को आप क्वेशन कर र सबको एक बात बोलना चाहता हूं मैंने कहा था कि Government of India पैकेज देने से क्या होगा वो पैकेज का पैसा contractor के बाद जाएगा वो पैकेज का पैसा मंत्री के बाद जाएगा या MDC के बाद जाएगा या फिर politician के पास जाएगा दो हजार करोड बीस हजार करोड आप ये पैसा हमारे तीप्रासा को नौकरी दे दीजिए मैंने ये कहा था मैंने ये नहीं कहा कि मैं greater तीप्रा लैंड का movement को dilute करूँगा और मेरा एक कहना clear है फुल और फाइनल आप लोग को जिसको जो हमेशा confused रहते हैं जिसको पसंद है confused रहने के लिए मैं आपको I am telling you one thing clearly अगर हमारा greater तीप्रा लैंड का solution constitutional solution राइटिंग में government of India नहीं देता है तो ना हम BGB के साथ ना हम CPM के साथ ना कोई और party के साथ हम alliance करेंगे हम अकेला लड़ेंगे अगर जीतेंगे तो जीतेंगे हारेंगे तो हारेंगे लेकिन जब तक हमको writing में कोई party ये assurance नहीं देता है कि ये constitutional solution लेकर आएंगे और permanent settlement के लेकर आएंगे तब तक हम किसी के संग ना alliance करेंगे ना merge करेंगे इस से ज़ादा और कोई आदनी clear नहीं हो सकता है बीस हजार नौकरी अलग है greater तीप्रा लैंड वो economic solution है greater तीप्रा लैंड constitutional solution है government of India से हमारा बात होना चाहिए मैं government of India को फिर से दर्ख्वास करता हूँ हमको बुलाईए हम लोग देश के खिलाफ नहीं है एक newspaper ने लिखा कि हम अखंड भारत चाहते हैं greater तीप्रा लैंड हम होने नहीं देंगे greater तीप्रा लैंड का movement खालिस्तान जैसा movement नहीं है खालिस्तान देश से अलग होना चाहता था हम लोग आज भी ready है तिरंगा लेकर सरद में बॉर्डर में बैट कर हम लोग illegal migrants के खिलाब लडने के लिए तयार है और हम लोग अपना movement को dilute नहीं करेंगे इससे ज़ादा अगर किसी को बार बार clarify करना हो तो ये मुझसे होगा नहीं और मैं अपने तीप्रा साब को एक बात बोलना चाहता हूँ अगर आपको fight करना है तो fight करो अगर fight नहीं करना है तो जो 70 साल से हो रहा था वो घर में बैठ कर आप रह जाओ मैंने बहुत sacrifice किया है और आने वाले दिन में media जो big चुका है सब नहीं लेकिन कुछ-कुछ media जो big चुका है वो हमें confuse करने का कोशिश करेगा आपको confuse होना है तो आप confuse होगे अगर आपको अपने बुबागरा के उपर विश्वास है तो एक बार देखो हम लोग क्या कर सकते हैं ये मेरा clear message है कि हम अपने constitutional, social, cultural, constitutional, demand से नहीं हटेंगे जब तक कोई writing में हमें नहीं देता है greater तिप्रा land अब इसके बाद अगर तब भी भी आपको हमारे उपर विश्वास नहीं है तिप्रा सा लोग तो जाओ vote करो बीजेबी को जाओ vote करो Congress को जाओ vote करो CPM को और 70 साल से जो हो रहा था वो होते ही रहेगा और आप लोग रोते ह रहेंगे एक आंचुलिक पार्टी जिसका लीडर रेबती तिप्रा से बैठकर बात कर सकता है जो मेवार कुमार जमातिया से बैठकर बात कर सकता है जो जितेंदर चौदरी से बैठकर बात कर सकता है और कहता है चलो एक संग दिल्ली जाओ अपने तिप्रासा के लिए बात इसके लिए जीते और कल भी हम लोग अकेले फाइट करने के लिए तयार है ये मेरा clear message है अब इसके बाद आपकी उपर है लेकिन मैं back down नहीं करूँगा no compromise on greater tipra land I love all of you all God bless you and happy boys once again